हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत बढ़िया होंगे। जैसे कि पिछले वीडियो में हमने बताया था कि एनडीए की जो तैयारी कर रहे हैं एस्पायरेंट्स, उन, उनके लिए एनडीए की किन किन चीज़ों को ध्यान रखना है, कौन कंडक्ट कराता है एग्ज़ाम और कितने नंबर का एग्ज़ाम होता है टोटल। तो उसी क्रम में ये सेकंड वीडियो है। आज की इस क्लास में, आज की इस वीडियो में हम Syllabus डिस्कशन करेंगे और ओनली इंग्लिश का, सिर्फ इंग्लिश का जो Syllabus है, 200 नंबर की इंग्लिश आती है दोस्तों यहाँ। तो एनडीए के Syllabus में जो 200 नंबर का मैटर आता है इंग्लिश का, उसमें कौन सा टॉपिक कितने मार्क्स का है उसकी डिस्कशन करेंगे। और नेक्स्ट वीडियो से हम जो है इसी, इन्हीं सारे टॉपिक्स पर क्लास बनाना शुरू करेंगे एक एक करके। तो आपको जुड़े रहना है इस क्लास के साथ। अगर आप NDA Syllabus में जो इंग्लिश का पार्ट है, इंग्लिश को कवर करना चाहते हैं तो आप इस क्लास से जुड़े रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करेंगे ताकि आपको समय पर इसका नोटिफिकेशन प्राप्त किया जाए। तो आज की इस क्लास में मैं डिस्कस करने वाला हूं NDA Syllabus का और सिर्फ इंग्लिश का। NDA Syllabus इंग्लिश जो कि गेट का एग्ज़ाम होता है, एक मैथमेटिक्स का, एक गेट का, और गेट वाले पार्ट में इंग्लिश आती है 200 नंबर की। लेकिन दोस्तों इंग्लिश 200 नंबर की आती है तो कौन सा टॉपिक कितने नंबर का, कितने क्वेश्चन आते हैं, कितने मार्क्स होते हैं, इन तमाम बातों की बात अपन आज इस वीडियो में करने वाले हैं। तो आज की इस क्लास में दोस्तों हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे NDA exam 2024 की। NDA exam 2024 का जो है अप्रैल में पेपर होगा ये, और अभी काफ़ी समय है, अपन लोग इस पूरे Syllabus को कवर करेंगे और प्रीवियस पेपर जो है उसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं टॉपिक नंबर फर्स्ट की बात करता हूँ। टॉपिक नंबर फर्स्ट है स्पॉटिंग एरर्स, यानी कि एक सेंटेंस दिया जाएगा, उस सेंटेंस में क्या एरर है उस एरर को बताना है। ग्रामेटिकल एरर होगी वो, और उस एरर को आप तभी फाइंड आउट कर पाओगे जब आपको ग्रामर के रूल आते हैं। मेन तौर पर जो मुख्य तौर पर जो है ना वो पार्ट्स ऑफ स्पीच, जिसमें noun, pronoun, adjective, adverb, preposition, conjunction, interjection, ये आठ टॉपिक अगर अपन को आते हैं तो अपने स्पॉटिंग एरर वाले क्वेश्चन कर लेते हैं। साथ ही साथ हमें थोड़ा सा टेंस का भी नॉलेज होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको इसी चैनल पर एकदम फ्री बताने वाला हूँ। तो ये Syllabus डिस्कशन के बाद अगली हमारी जो क्लास होगी वो इन्हीं टॉपिक्स पर स्टार्ट की जाएगी। पूरा Syllabus आपका एनडीए का है, जो इंग्लिश से रिलेटेड पार्ट है उसको मैं कवर करवाऊंगा। तो दोस्तों स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चन जो आते हैं वो पाँच क्वेश्चन आते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन चार नंबर का होता है। इस हिसाब से टोटल हमारा बीस नंबर का ये मामला होता है। बीस नंबर जो हैं स्पॉटिंग एरर से होंगे, क्वेश्चन पाँच होंगे, प्रत्येक क्वेश्चन चार नंबर का होगा। इस तरह से बीस अंकों का ये मामला है और इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा मुख्य तौर पर पार्ट्स ऑफ स्पीच। और पार्ट्स ऑफ स्पीच में noun, pronoun, adjective, adverb, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन होता है। और इस पूरे मामले को मैं आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझाऊंगा।
उसके बाद आता है कॉम्प्रीहेंशन। कॉम्प्रीहेंशन दोस्तों आपके लिए कोई नई चीज़ नहीं है, आप पैसेज पढ़कर आए हैं। आपने एट्थ में, नाइन्थ में, टेंथ में, इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में पैसेज पढ़े हैं। तो यहाँ पर भी एक अनसीन पैसेज आता है और उस पैसेज को पढ़कर अपने को नीचे क्वेश्चन दिए गए थे, उन क्वेश्चन का आंसर देना होता है। लेकिन ये वाला कॉम्प्रीहेंशन आसान इसलिए होता है क्योंकि जो आपने इलेवन ट्वेल्थ में या टेंथ में जो पैसेज पढ़े थे वहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया जाता था, ऑप्शन, ऑप्शन नहीं होता था, आपको क्वेश्चन का आंसर पैसेज में से ढूंढ कर लिखना होता था। यहाँ आपको लिखना नहीं है, आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, चार उसके ऑप्शन मिलेंगे, उस ऑप्शन में से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है वो ढूंढ के आपको लिखना है कॉम्प्रिहेंशन। और कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन आते हैं टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो छः क्वेश्चन आते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन चार नंबर का है, इस हिसाब से चौबीस नंबर का ये मामला होता है। तो इसको भी मैं आपको बहुत अच्छी तरह से करवाऊंगा। उसके बाद तीसरा टॉपिक जो है ना सेंटेंस इंप्रूवमेंट का है। सेंटेंस को इम्प्रूव करना है। इस सेंटेंस में जहाँ पर हैज़ दे रखा है वहाँ पर हैज़ होता नहीं है, हेड आना चाहिए, कुछ और आना चाहिए। म-, मतलब ये भी स्पॉटिंग एरर जैसा ही क्वेश्चन होता है। उसमें एक क्वेश्चन देकर, जैसे कि मैं आपको एक समझाऊं क्वेश्चन, तो इस तरह से एक क्वेश्चन दे दिया गया कि हैविंग, टेकिंग टी, इस तरह से क्वेश्चन आया कि टेकिंग टी और I went office, taking tea I went office, तो इसको अंडरलाइन करेगा वो। ये क्वेश्चन देकर इसके नीचे आपको चार ऑप्शन देगा, जैसे ऑप्शन नंबर फर्स्ट दे दिया हैविंग टेकन, हैविंग टेकन और बी सी डी ऐसे चार ऑप्शन दिए, तो हमारा आंसर यहाँ पर होगा having taken tea I went office. अब ये क्यों हुआ, ये हम सेंटेंस में टॉपिक को पढ़ेंगे ना, टॉपिक को पढ़ेंगे इस Syllabus में, तब मैं आपको क्लियर करूंगा कि हैविंग टेकन क्यों आया, टेकिंग क्यों नहीं आएगा। तो ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट के अंदर आता है। एक सेंटेंस होता है उसमें एक गलत चीज़ लिखी होगी, उसको या तो बोल्ड किया गया गया होगा या फिर उसको अंडरलाइन किया गया होगा, और नीचे चार ऑप्शन होंगे, अपने को करेक्ट ऑप्शन को ढूंढना होगा। अगर वही सही है जो दे रखा है वही सही है, तो एक चौथा ऑप्शन होता है जिसमें लिखा होता है नो इंप्रूवमेंट। तो अगर सेंटेंस सही है, आपको लग रहा है सही है, तो एक चौथा ऑप्शन होगा नो इंप्रूवमेंट, उसके ऊपर टिक करना अपने को, उसी के ऊपर जाना है कि सेंटेंस में इंप्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है। और अगर सेंटेंस में इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है तो तीन ऑप्शन और होंगे, उनमें से किस ऑप्शन को आप सही मानते हो, ग्रामर के किस रूल के अकॉर्डिंग सही मानते हो, उसके हिसाब से वो चलेगा। तो ये भी मैं आपको बहुत ही अच्छी तरीके से कराऊंगा। इसके क्वेश्चन आएंगे दस और चार नंबर का एक क्वेश्चन होगा, इस हिसाब से चालीस नंबर का मामला ये होता है। उसके बाद आता है सेंटेंस ऑर्डरिंग। जैसे एक पैसेज होता है ना, उसी तरह से ये सेंटेंस ऑर्डरिंग होता है। इसमें पी क्यू आर एस करके चार लाइनें दी गई होती हैं, चार सेंटेंस दिए गए होते हैं, लेकिन इनका क्रम बिगाड़ा गया होता है। इनको एक क्रमबद्ध करने के लिए नीचे चार ऑप्शन देते हैं कि ये कह रहा है कि पी क्यू आर एस होगा या क्यू एस आर पी होगा, क्यू आर एस पी होगा, इस तरह से चार ऑप्शन देंगे। आपको उन सेंटेंस को ऑर्डर देना है, एक क्रम निर्धारित करना है।
निर्धारित क्रम करने से उनका एक निश्चित अर्थ बनेगा, वो पैसेज एक मीनिंगफुल बन जाएगा, तो उसको सेंटेंस ऑर्डरिंग कहते हैं। इस तरह के नौ क्वेश्चन आएंगे और चार नंबर का एक क्वेश्चन होगा, इस हिसाब से छत्तीस नंबर का मामला बैठेगा। उसके बाद आते हैं दोस्तों कंफ्यूजिंग वर्ड। जैसे अपने को पता है कि एक होता है एडेप्ट, जैसे एक होता है एडोप्ट, है ना, जैसे एक होता है A D E P T adapt, तो इनमें क्या फ़र्क होता है, इफेक्ट और अफेक्ट में क्या फ़र्क होता है, इस तरह से प्रिंसिपल और प्रिंसिपल में क्या फ़र्क होता है। जैसे एक ये प्रिंसिपल, एक ये प्रिंसिपल और एक ये प्रिंसिपल, प्रिंसिपल, तो इन दोनों प्रिंसिपल प्रिंसिपल में क्या फ़र्क होता है। इस तरह से जो है कंफ्यूजिंग वर्ड पूछे जाएंगे आपसे, और ये कंफ्यूजिंग वर्ड दस होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन चार नंबर का होगा, इस हिसाब से ये चालीस नंबर का होगा। तो इसको भी मैं बहुत अच्छी तरह से आपको करवाऊंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये कंफ्यूजिंग वर्ड आपको बताऊंगा, प्रीवियस पेपर से रिलेटेड सारे क्वेश्चन हम लोग करेंगे। उसके बाद सिनोनिम जो आता है उसमें लिखा आएगा आपको best express word, best express word, एक शब्द दिया जाएगा और उससे मिलता जुलता शब्द आपको बताना, उसी अर्थ को बताने वाला शब्द ढूंढना है। इस तरह के पांच क्वेश्चन होंगे, चार नंबर का एक क्वेश्चन होगा, इस हिसाब से बीस नंबर का ये मामला होगा। इसी तरह एंटोनिम्स होगा, जिसको अपन ऑपोजिट कहते हैं, जिसको हम विलोम शब्द भी बोलते हैं, तो ये बीस नंबर का क्वेश्चन होगा, बीस नंबर का पूरा मामला होगा, चार नंबर का एक क्वेश्चन होगा। इस हिसाब से हमारे टोटल क्वेश्चन इंग्लिश में आएंगे पचास, और प्रत्येक क्वेश्चन अगर चार नंबर का है तो ये दो सौ नंबर का मामला यहाँ पर बैठेगा। तो इस क्लास में मैंने एनडीए का सिलेबस डिस्कशन किया है और वो भी इंग्लिश का, और मैं आपको फिर वादा कर रहा हूँ आपसे कि मैं NDA Syllabus में जो इंग्लिश वाला पार्ट है दो हज़ार चौबीस अप्रैल में जो पेपर होने वाला है, उस पूरे पार्ट को मैं आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ, पीवाईक्यू के साथ, एमसीक्यू के साथ पूरे टॉपिक को, जितने भी टॉपिक हैं सबको मैं बहुत ही अच्छी तरह समझाऊंगा और आप क्लास से जुड़े रहेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक बार फिर कहना चाहूँगा, ताकि समय पर आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे और आप समय पर क्लास को अटेंड कर सकें। किसी भी प्रकार का कोई डाउट होता है दोस्तों तो कमेंट करके पूछिए, आपके हर डाउट को क्लियर करने का मैं पूरा भरसक प्रयास करूँगा। ओके, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, नमस्कार।